ये एक ऐसा phone है जिसके अंदर आपको पाँच साल तक Android वर्जन के अपडेट मिलेंगे और टोटल एट ईयर्स तक सिक्योरिटी पैचेस और कहा जा रहा है कि एट ईयर्स तो क्या ये लोग टेन ईयर्स तक भी प्रोवाइड कर देंगे। यानी कि एक ऐसे phone के बारे में बात कर रहा हूँ जो अपडेट के मामले में गूगल और सैमसंग से भी आगे निकल चुका है। लेकिन एक बात बताऊँ, ये phone शायद कभी India में देखने को नहीं मिले, लेकिन शायद इस phone को India में लेकर आना चाहिए। एग्जैक्टली मैं किस phone के बारे में बात कर रहा हूँ, इस phone का नाम है Fairphone 5। अब इस phone का जो लॉन्च है वो India में हुआ नहीं है, ये यूरोप में हुआ I F A 2023 में पिछले हफ्ते। लेकिन इस phone की खास बात ये रखी इन्होंने कि इसके अंदर पांच साल तक Android वर्जन के अपडेट दे रहे हैं। लेकिन सवाल आता है कि ये कंपनी आखिर इतने लंबे समय तक अपडेट दे कैसे पा रही है अपने phone के अंदर। अब इसके पीछे की जो मिस्ट्री है ना, ये fairphone ही यहाँ पे कंप्लीट करता है। देखो सिंपल सी बात यह कि fairphone एक ऐसे कॉन्सेप्ट पे बनाया गया था कि जहाँ पे बोला जाता है कि रिसाइकल मटेरियल से phone बनाए और phone को अगर आपको रिपेयर करना है तो वो आप खुद ही अपने घर पे कर सकते हैं। यानी कि एक phone को लीजिए और उसे लंबे समय तक चलाइए, इस कंसेप्ट पे phone बनाए और इसीलिए इस phone के अंदर आपको लंबा software support देखने को मिलेगा यहाँ पे। इसके साथ ही बात का अगर मैं रिपेयरेबिलिटी के टर्म्स में बात करूँ तो phone के अंदर काफी सारे ऐसे कंपोनेंट्स है जिसको अगर किसी को रिपेयर करना है तो खुद घर पे कर सकता है बैठ के। मतलब कि क्या करना है उसे कि कंपनी की वेबसाइट पे जाना है, पार्ट्स को ऑर्डर करना है और अपने phone के अंदर कोई प्रॉब्लम आ जाए पार्ट्स के अंदर तो उसे वो वहां पे रिप्लेस कर सकता है। और कंपनी ने जो पार्ट्स है बहुत ही रीजनेबल रेट में अपनी वेबसाइट पे लिस्ट कर रखे हैं कि इसको रिपेयर करना भी आसान हो और इसीलिए इसकी phone की पांच साल की वारंटी भी लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर बात करूं तो कौन-कौन से पार्ट्स इस phone के अंदर आप रिप्लेस कर सकते हैं, वो है डिस्प्ले, बैटरी, जितने भी कैमरा मॉड्यूल्स है वो including selfie camera, loud speaker, USB type C port, micro SD card का स्लॉट, सिम ट्रे और जो TOF time of flight sensor दे रखा है phone के अंदर वो। यार ये सारी चीजें आप लोग यहाँ पे रिपेयर कर सकते हैं खुद ही कंपनी की वेबसाइट से ऑर्डर करके। लेकिन वही बात कर रहे हैं जो phone है उसकी एक इंटरेस्टिंग चीज है और वो है उसका प्रोसेसर। ये phone क्वालकॉम के प्रोसेसर पे तो चलता है लेकिन ये कोई स्नैपड्रैगन प्रोसेसर नहीं है। इस प्रोसेसर का नाम है Qualcomm QCM 6490 और ये एक SoC है जिसके अंदर आपको जीपीयू और मोडेम्स वगैरह देखने को मिलते हैं। लेकिन एक खास बात है, स्नैपड्रैगन ना होते हुए Fairphone ने इसे चूज किया। बेसिकली Fairphone की डिमांड ये थी कि वो एक ऐसा SoC चाहते थे जिसे लॉन्ग टर्म तक software support दिया जा सके। इसलिए क्वालकॉम ने स्पेशल एक इंडस्ट्रियल और जो इंटरप्राइज लेवल का SoC होता है जो आईओटी डिवाइसेस के अंदर यूज किया जाता है उसको यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है उसके लिए। देखो सिंपल सी बात यहाँ पर है कि कोई भी अगर नॉर्मल स्नैपड्रैगन प्रोसेसर होता है ना, उसकी एक लाइफ साइकिल होती है क्योंकि वो कंज्यूमर के लिए बनाया गया है। तीन साल चार साल तक उससे software update जो रहेंगे वो बैक एंड से क्वालकॉम उसे यहाँ पे प्रोवाइड करेगा। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम पता क्या रह जाती है, क्योंकि कंज्यूमर लेवल में क्या रहता है ना कि एक डिवाइस है वो तीन से चार साल तक अच्छे तरीके से चलेगा, उसके बाद उसके अंदर कोई प्रॉब्लम आएगी और लोग उसको जहां पे छोड़ के किसी दूसरे phone के ऊपर जाएंगे। इंडस्ट्रियल एंटरप्राइज में जब बात करते हैं ना तो बात होती है यहाँ पे कोई भी अगर चीज यूज करी जाती है ना उससे लंबे समय तक यूज किया जाता है। यहाँ नहीं अगर कोई इक्विपमेंट यूज किया जाएगा तो उसे सालों तक यूज किया जाएगा। यहाँ तक कि बड़ी बड़ी कंपनी जब लैपटॉप कंप्यूटर खरीदती तो बल्क में खरीदती है और कई सालों तक उन्हें यहाँ पर बदलती नहीं और उन्हें ही यहाँ पे चलाती है। और इसीलिए क्वालकॉम ने इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन के लिए एक स्पेशल चिप यहाँ पे बनाई थी और उसी चिप को यहाँ पे Fairphone को प्रोवाइड किया गया ताकि इस चिप का यूज़ वो लंबे समय तक कर सके और क्वालकॉम के लिए भी आसान हो, लंबे समय तक software support देना और Fairphone वालों के लिए भी आसान हो, ताकि इस चिप के अंदर लंबा software support दिया जा सके। लेकिन प्रॉब्लम पता है यहाँ पर क्या आएगी कि software update तो ध्यान से देखने को मिल जाएगी अच्छी, लेकिन हो सकता है कि इस प्रोसेसर के साथ आपको वैसी परफॉर्मेंस देखने को ना मिले जैसे हम एक फ्लैगशिप या फिर एक अच्छे प्रोसेसर से एक्सपेक्ट करते हैं। क्योंकि डेफिनेटली ये प्रॉपर smartphone के लिए बनाया गया कोई SoC नहीं होने वाला, यानी कि आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि बहुत अच्छे तरीके से गेम खेल लेगा या फिर इसके अंदर ISP बहुत अच्छा हो कि अच्छी क्वालिटी का कैमरा यहाँ पर निकाल कर दे दे। इसको इसी सोच के बनाया गया ताकि ये phone पे जो SoC लगाया गया है इसे लंबे समय तक software support दिया जा सके। इसके अलावा दूसरी स्पेसिफिकेशन भी इस phone की काफी अच्छी, जैसे कि 90 हर्ट्ज का OLED display देखने को मिलता है, पीछे की तरफ 1250 एमपी के कैमरा से, वो भी दोनों सोनी के सेंसर, मेन कैमरा 50 एमपी का सोनी IMX 800 और एक और कैमरा 50 एमपी का अल्ट्रावाइड सोनी IMX 858, 50 मेगापिक्सल का JN1 image sensor है, 4200 mAh की बैटरी है, 30 वॉट की चार्जिंग यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। Phone को देखा जाए तो एक स्क्रू ड्राइवर से आप पूरा डीअसेंबल कर सकते हैं और आसानी से अपने हिसाब से phone को रिपेयर भी कर सकते हैं। ये इस phone की यहाँ पर सबसे खास बात है। लेकिन एक बात आती है, क्या ये phone कभी आपको India में देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा? देखो phone के सबसे पहले प्राइसिंग के बारे में बात करें तो वो है 699 यूरोस, जिसकी इंडियन रुपीस में प्राइसिंग होती है लगभग सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज। अब क्या सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज में कोई आदमी इस phone को लेगा? शायद नहीं ले। अब आखिर इसकी इतनी प्राइस क्यों है? देखो कंपनी अगर एक phone यहाँ पे बना रही है और लंबे समय तक software support 5 साल तक वारंटी दे रही है ना, तो अप फ्रंट आपसे बहुत ज्यादा पैसा लेगी, क्योंकि जितने भी software update होते हैं ना यार वो इतने आसान नहीं होते, काफी सारी पार्टीज इन्वॉल्व होती है। यहाँ पर क्वालकॉम भी इन्वॉल्व रहेगा, गूगल भी इन्वॉल्व रहेगा और Fairphone कंपनी खुद इन्वॉल्व रहेगी। और ये Fairphone के लिए नहीं, किसी भी mobile phone कंपनी के लिए यहाँ पे ट्रू रहता है। मल्टीपल पार्टीज इन्वॉल्व रहती है, मल्टीपल लेवल पर टेस्टिंग होती है, इंजीनियर्स इन्वॉल्व रहते हैं और किसी भी software update को निकालने में टाइम और पैसा दोनों यहाँ पर लगता है। इसीलिए काफी सारे phones में डिले होता है अपडेट्स का और काफी सारे जो बजट phones होते हैं वो लंबे समय तक software update नहीं दे पाते, और इसीलिए ये चीज चीज रहती है हमें ज्यादातर फ्लैगशिप या महंगे phones में देखने को मिलती है। लेकिन Fairphone में कोई ऐसा कोई स्पेशल फीचर होने नहीं वाला है, ये इसका हाईलाइटिंग फीचर होगा, इसलिए जो मेजोरिटी अमाउंट होगा वो उसके अंदर अपडेट्स वगैरह प्रोवाइड करने में चला जाएगा। यहाँ तक कि phone के अंदर कोई प्रॉब्लम आई है तो कंपनी इसके अंदर 5 साल तक की वारंटी प्रोवाइड कर रही है। उन्हें पता है कि जैसे जैसे phone पुराना होता चले जाएगा दिक्कतें आएंगी और उनको आगे चल के काफी सारे phone शायद फ्री में रिपेयर करने पड़े, तो इन सब का जो अपफ्रंट कॉस्ट है वो यहाँ पर ली जा रही है। लेकिन सवाल ये आता है कि ये इस कंपनी का कोई प्लान है India में phone लॉन्च करने का? यार कोई प्लान नहीं है। लेकिन एक बात बता सकता हूँ, क्या इस टाइप का कंसेप्ट यहाँ पर ही चल सकता है mobile phone इंडस्ट्री में? देखो अगर India के इस लैंडस्केप में बात करें तो इस टाइप का कंसेप्ट बहुत अच्छा है और काफी सारे लोगों को पसंद आएगा। लेकिन इस टाइप का जो phone है अगर कंपनी मार्केट में निकालती है तो बहुत बुरी तरीके से फ्लॉप होगा। देखो पहली बात तो प्राइसिंग बहुत ज्यादा होगी और प्राइसिंग के हिसाब से जो हार्डवेयर मिल रहा है ना वो ऐसा मिल रहा है कि लोग यहाँ पर ध्यान नहीं देंगे। क्योंकि सिंपल सी बात है कि अगर कोई आदमी अगर महंगा phone चाहेगा तो चाहेगा उसके अंदर best processor, best display, best camera, सारी चीजें। इस phone में आपको वो देखने को नहीं मिलने वाला।
इवन बात करें तो phone के अंदर भी इस लंबे समय तक सॉफ्टवेयर अपडेट एक अच्छी चीज़ है, लेकिन सवाल आता है आखिर लोग कितने लंबे समय तक चलेंगे। पाँच साल तक हो सकता है कुछ लोग अपने phone को चलाएं, लेकिन पाँच साल से पहले ही ज़्यादातर लोग अपने phone को अपडेट कर लेते हैं, क्योंकि mobile phone एक ऐसी चीज़ होती है India में, वो होता है कि इसे आप रोज़ाना यूज़ करते हो, डेली अपने हाथ में पकड़ते हो, और मार्केट में जब नए नए प्रोडक्ट्स आने लगेंगे तब आपको भी लगेगा यार कि इस phone से बोर हो गए, चलो अब कोई नया phone जाकर ले लेते हैं। पहले एक साल नहीं हो, दो साल नहीं हो, लेकिन ढाई से तीन साल के अंदर ये फीलिंग अक्सर यहाँ पे लोगों में आती है। एक साल, दो साल, तीन साल के गैप के बाद देखे ना तो टेक्नोलॉजी में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस यहाँ पर आ जाते हैं, जिस हिसाब से लगता है कि अब नई नई चीज़ें आ रही हैं, आपको phone के अंदर ये सब देखने को मिल रहा है, चलो अब इस phone के ऊपर यहाँ पे हमें ट्राई करना चाहिए, क्योंकि शायद कुछ लोग होंगे जो लंबे समय तक phone को चलाएंगे, लेकिन काफ़ी सारे लोग जब हम पाँच साल आठ साल की बात करते हैं ना, तो उस हिसाब से देखा जाए तो टेक्नोलॉजी में जब चेंजेस आने लगते हैं ना, तो लोगों को भी लगता है कि अब अपग्रेड करने का टाइम आ गया, और शायद ऐसे phones के लिए सबसे बड़ी दिक्कत हो सकती है। यानी कि अपडेट लंबे समय तक प्रोवाइड करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन इतने लंबे समय तक क्या लोग phone का यहाँ पर यूज करेंगे, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। स्पेशली बात करें India में आज के समय में जो रिफ्रेश साइकिल है वो लगभग दो साल का है, इसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा तीन साल का हो सकता है, लेकिन तीन से चार साल भी बहुत ज़्यादा रेयर होता है कि लोग यहाँ पे phone को चलाएं, और पाँच साल तो बहुत ही कम समझिए कि यहाँ पे phone आपको चलता हुआ देखने को मिलेगा। और ऊपर से ये भी देखना है कि phone का जो हार्डवेयर है अभी जितने अच्छे तरीके से चल रहा है, कि चार से पाँच साल के बाद जब ऐप्स और Android का जो नया वर्जन आएंगे, जब कुछ नए फीचर्स आएंगे, तो क्या वैसे ही परफॉर्मेंस निकाल कर देगा जैसे अभी निकाल कर दे रहा है। ऐसे काफी सारी चीजें जो इस टाइप के कॉन्सेप्ट को यहाँ पे लाने से रोकती है। लेकिन डेफिनेटली मेरे हिसाब से इस टाइप का कॉन्सेप्ट अगर किसी कंपनी को लाना है ना, जो अपने जो टॉप टीयर फ्लैगशिप phones होते हैं ना, वहां पर लाना चाहिए। अगर वहां पर इस टाइप का कंसेप्ट को लेकर आना जाए ना, तो एक काफी जबरदस्त चीज हो सकती है। मतलब आपका हार्डवेयर काफी अच्छा है, कैमरा काफी अच्छा है, और फ्लैगशिप के अंदर जितनी अच्छी चीजें मिलती है वो लंबे समय तक लोगों का साथ दे देती है। खैर ये काफी सारी चीजें हैं इस phone के बारे में, लेकिन हाँ एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट का phone है। देखते हैं कि सिमिलर कंसेप्ट को India में कौन सी कंपनी यहाँ पे अप्लाई करती है। भाई the way आप लोग क्या लगता है, क्या इस phone को India में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? कमेंट में बताओ ये बात। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम में। Good bye.